हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में गूगल ड्राइव ओपन करके उसमें कोई फ़ोटो सेव कैसे कर सकते हो। यानी आपके लैपटॉप में कोई फ़ाइल है, कोई फ़ोटो है, वीडियो है और आप उसे गूगल ड्राइव में सेव करना चाहते हो तो कैसे करें, आइए जानते हैं। यहाँ पे हम अपने मोबाइल का ही गूगल ड्राइव ओपन करेंगे। यहाँ पे हमें गूगल ड्राइव डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, हम उसे डायरेक्ट ओपन करेंगे और अपना फ़ोटो सेव करेंगे। इसके लिए चाहिए आपको एक वेब ब्राउज़र, यानी जिसमें आप गूगल इस्तेमाल कर सको। तो एग्जाम्पल के लिए हम गूगल क्रोम इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि सबके कंप्यूटर लैपटॉप में ये होता है। तो इसे ओपन कर लीजिए। अगर आपके लैपटॉप में कंप्यूटर में ये नहीं है तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, आपको यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएगी कि गूगल क्रोम डाउनलोड कैसे करें। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है इसके अंदर गूगल डॉट कॉम और एंटर कर देना है। ये वाला पेज आपके पास आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा साइन इन, इस पर क्लिक करें और आपको अपनी आईडी लॉगिन करनी है। तो यहाँ पे आपको अपनी आईडी सिलेक्ट कर लेनी है। अगर लॉगिन नहीं है तो लॉगिन कर लीजिए, अपना पासवर्ड एंटर कर दीजिए साथ में। तो मैं एंटर कर देता हूँ अपना पासवर्ड, जो भी मैंने पासवर्ड एंटर कर रखा है इसके अंदर। हमारे यहाँ पे जीमेल आईडी लॉगिन हो गई है। इसी जीमेल आईडी से हमारा गूगल ड्राइव भी है, तो आप चेक कर लीजिएगा पहले अपने फ़ोन में। अब यहाँ पे आप इसी पेज पे पहुँच जाओगे। अगर आपको ये पेज नहीं मिलता है तो एक नया पेज लीजिए, फिर से आप सर्च करें गूगल डॉट कॉम और एंटर करें, आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ऊपर मिलेंगे नो डॉट यहाँ की तरफ, इस पर टच करिए या क्लिक करिए। यहाँ पर आपको मिलेगा ड्राइव, यानी कि गूगल ड्राइव। नहीं मिलता है तो नीचे करके देखिए, आपको ज़रूर मिल जाएगा। तो ये रहा, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा, यानी आपकी जो गूगल ड्राइव है वो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे हम एक फ़ोटो सेव करेंगे। फ़ोटो सेव करने के लिए आपको यहाँ पे दिखाई देगा न्यू, या आपको दिखाई देगा प्लस का आइकन या ऐड। दो तरीके हैं इसको सेव करने के। तो प्लस के आइकन पे क्लिक करें, फाइल अपलोड पे क्लिक करें, अपना फाइल लीजिए कहाँ पर है। तो यहाँ पे हम एक फ़ोटो देखते हैं, तो ये रहा फ़ोटो, इस पे हम क्लिक करते हैं और ओपन करते हैं। ये यहाँ पे अपलोड हो रहा है, आप देख सकते हैं। अगर ये तरीका काम ना करे तो दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। तो आप इसे छोटा कर लीजिए। अब यहाँ पे आप अपना फ़ोटो देखिए कहाँ पर है। तो ये रहा फ़ोटो, ये मैप है एक इंडिया का।
तो आपको क्या करना है, आपको आपको इसे उठाकर यहाँ पे माई ड्राइव वाले ऑप्शन पे लेके आना है। माई ड्राइव पे लेके आओगे, यहाँ पे ये ब्लू हो जाएगा या लाइन दिखाई देगा, इस पर छोड़ दीजिए लाके, आपका यहाँ पे फ़ाइल सेव होने लग जाएगी। तो आप ऐसे चेक कर लीजिए अपना फ़ाइल सेव हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे आप रीसेंट वाले ऑप्शन में जाइए और अपना फ़ाइल यहाँ पे चेक करें। आप देख सकते हैं हमारी दोनों फाइल यहाँ पे आ गई है। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।